Hello students, welcome on this channel. आप लोग देख रहे हैं इस वीडियो में UP GIC LECTURE EXAM जो 19 सितंबर को आयोजित होने जा रहा है, उसका ये फर्स्ट पेपर में GS के क्वेश्चंस जो आएंगे। तो GS से रिलेटेड क्वेश्चंस को हम देख, देखेंगे आज के वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। स्टूडेंट्स, आप लोग देख रहे हैं ये स्पेस EDUCATIONAL POINT चैनल। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आएगा स्टूडेंट्स तो ज़रूर से इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस पे के आने वाले सारे वीडियो को जो कि सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम से संबंधित इसमें वीडियो अपलोड किए जाते हैं उसको आप लोग देखिए और एग्ज़ाम्स में तैयारी कीजिए। ओके स्टूडेंट्स, चलिए देखते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन स्टूडेंट्स लिया गया है इसमें, अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ओके, अनुसूचित जनजाति के आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है हर्ष चौहान को। नेक्स्ट है अगला question, Tuticorin thermal power plant कहाँ स्थित है? ये तमिलनाडु में स्थित है। Tuticorin thermal power plant Tamil Nadu में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, पहली बार चुनाव में नोटा विकल्प का इस्तेमाल कब किया गया था? तो ये 2013 में किया गया था नोटा विकल्प का इस्तेमाल। ओके, अगला स्टूडेंट्स है, अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स कि देखिए इसमें है कि उत्तर प्रदेश में बड़ा इमामबाड़ा का निर्माण किसने करवाया था? तो बड़ा इमामबाड़ा का निर्माण जो कि उत्तर प्रदेश में लखनऊ में है ना, लखनऊ में स्थित है, तो इसका निर्माण नवाब आसफ उद्दौला ने करवाया था। बड़ा इमामबाड़ा का निर्माण नवाब आसफ उद्दौला ने करवाया था। अगला क्वेश्चन, चौरी चौरा हादसे के बाद महात्मा गांधी ने किस आंदोलन को रोक दिया था? असहयोग आंदोलन को रोक दिया था। चौरी चौरा हादसा जब हुआ था, चौरी चौरा कांड जो हुआ था, उसके बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को रोक दिया। नेक्स्ट है, नाटो का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये ब्रुसेल्स में स्थित है नाटो का मुख्यालय। एकमात्र खिलाड़ी कौन है जिसने तीन एक दिवसीय दोहरे शतक बनाए हैं? तो वो है रोहित शर्मा। रोहित शर्मा एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जिसने तीन एक दिवसीय दोहरे शतक बनाए हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, ऑक्टेव का कानून किसने दिया था? ठीक है, ऑक्टेव का कौन कानून किसने दिया था? तो जॉन न्यूलैंड्स ने ऑक्टेव का कानून दिया था। नेक्स्ट है, जीवन का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में शामिल किया गया है? तो ये अनुच्छेद 21 में शामिल किया गया है जीवन का अधिकार।
अगला है आईडीबीआई की स्थापना कब हुई है? तो 1 जुलाई उन्नीस ईस्वी में आईडीबीआई की स्थापना हुई है। स्टूडेंट्स, अगर आप लोग को ये क्वेश्चंस पसंद आ रहे हैं, वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए स्टूडेंट्स, और इसको अपने फ्रेंड्स में जो लोग भी आपके सर्कल में कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं स्टूडेंट्स, जिसके लिए भी जिसमें जनरल साइंस जनरल स्टडी के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, उन सभी को ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि सभी को एग्ज़ाम की तैयारी में हेल्प मिल सके स्टूडेंट्स, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे क्वेश्चंस को, और अगर अभी भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe this channel. Okay, चलिए आगे क्वेश्चंस को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, देखिए, राष्ट्रीय जलीय जीव गंगा डॉल्फिन राज्य के किन जिलों में पाई जाती है? तो जलीय जीव गंगा डॉल्फिन राज्य के मिर्ज़ापुर और सोनभद्र जिलों में पाई जाती है। अगला है, राज्य में लखनऊ के समीप किस वन में लुप्त प्राय प्रजातियों के लिए प्रजनन केंद्र की स्थापना की गई है? तो कुकुरैल वन में। हम्म, राज्य का सबसे पुराना वन्य जीव विहार कौन सा है? तो चंद्रप्रभा, ये सबसे पुराना वन्य जीव विहार है। उत्तर प्रदेश में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? तो दुधवा टाइगर रिजर्व, ये राष्ट्रीय उद्यान है उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है कि राज्य के चिड़ियाघरों की देखभाल कौन करता है? तो केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण ये राज्य के चिड़ियाघरों की देखभाल करता है। राज्य में कुल कितने चिड़ियाघर हैं? तो तीन चिड़ियाघर हैं राज्य के। राज्य के किन जिलों में तितली पार्क का निर्माण किया गया है? तो तितली पार्क का निर्माण किया गया है लखनऊ और कानपुर में। अगला है, राष्ट्रीय पक्षी मोर के संरक्षण के लिए किस जिले में संरक्षण केंद्र की स्थापना की गई है? तो मथुरा में मोर के संरक्षण के लिए संरक्षण केंद्र की स्थापना की गई है, जो कि राष्ट्रीय पक्षी है। ओके, अगला है, मगरमच्छ एवं घड़ियालों के लिए राज्य सरकार ने कौन सी योजना चलाई है? तो घड़ियाल प्रजनन एवं पुनर्वास योजना, यह योजना मगरमच्छ और घड़ियालों के लिए राज्य सरकार द्वारा चलाई गई एक योजना है। अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स कि उत्तर प्रदेश के जनपद इटावा में बब्बर शेर प्रजनन केंद्र एवं लायन सफारी पार्क किससे अभिप्रेरित होकर विकसित किया गया है? तो यह इंग्लैंड के लॉन्गलिट सफारी से अभिप्रेरित होकर उत्तर प्रदेश के इटावा में बब्बर शेर प्रजनन केंद्र एवं लायन सफारी पार्क ये विकसित किया गया है। किससे भी प्रेरित होकर ये किया गया है? इंग्लैंड के लॉन्गलिट सफारी से भी प्रेरित होकर के।
स्टूडेंट्स, अब हम लोग इसमें थोड़े ये भारत के प्रमुख अनुसंधान संस्थान को देख लेते हैं। ये भी आता है इसमें क्वेश्चंस GS में। तो भारतीय सर्वेक्षण संस्थान ये कहाँ स्थित है? देहरादून में है। भारतीय सर्वेक्षण संस्थान देहरादून में स्थित है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग नई दिल्ली में। भारतीय मौसम वैधशाला कहाँ है? पुणे में है। केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान रुड़की उत्तराखंड में। केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान ये नई दिल्ली में स्थित है। अगला देखिए लिखा है केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान जादूगोड़ा झारखंड में स्थित है। केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान है जादूगोड़ा झारखंड में। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान मैसूर में स्थित है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान लखनऊ में स्थित है। केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान चेन्नई में। राष्ट्रपति राष्ट्रीय वनस्पतिक अनुसंधान संस्थान ये लखनऊ में स्थित है। राष्ट्रीय वानस्पतिक अनुसंधान संस्थान लखनऊ में। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर ये ट्रॉम्बे महाराष्ट्र में स्थित है। अगला है उपग्रह नियंत्रण केंद्र हासन ये कर्नाटक में स्थित है। राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला ये जमशेदपुर में स्थित है। केंद्रीय खनन अनुसंधान केंद्र धनबाद झारखंड में। केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान नागपुर में स्थित है। राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान गोवा में और केंद्रीय नमक समुद्रीय रसायन अनुसंधान संस्थान ये भावनगर में स्थित है। राष्ट्रीय भारतीय पेट्रोलियम अनुसंधान संस्थान ये देहरादून में स्थित है। रमन अनुसंधान केंद्र बेंगलोर में स्थित है। Indian oil research institute Bombay में स्थित है। Indian telephone industries limited Bangalore में। National dairy research institute Karnal Haryana में। नेशनल शुगर रिसर्च इंस्टीट्यूट ये कानपुर में स्थित है। इसी के साथ ये वीडियो स्टूडेंट्स यहीं पे रोकते हैं। इसके आगे के क्वेश्चंस को आप अगले पार्ट में देखिएगा। इसी के साथ ये वीडियो यहीं पे रोकती हूँ। Thank you for watching this video. जुड़े रहिए इस चैनल के साथ स्टूडेंट्स। इसको शेयर कीजिए। इसको अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर इससे कीजिएगा। Thank you for watching this video.